इन दिनों Udaipur का नगर निगम बड़ा जोरदार काम कर रहा है। आपने भी सुना होगा, अखबारों के अंदर भी पढ़ा होगा, शहर से अतिक्रमण को Udaipur का नगर निगम हटा रहा है। सुनने में अच्छा लग रहा है ना? अच्छा लग रहा है ना सुनने में? लेकिन सवाल सबसे बड़ा यह है कि निगम का ये बुलडोजर क्या रसूखदारों पर भी चल रहा है? तो अगर निगम से पूछोगे तो उसका जवाब होगा कि हां बिल्कुल चल रहा है। लेकिन इसका जो सच है, और सच में अगर इसका आप जवाब देखोगे तो वो होगा ना, बशर्ते रसूख वाला कोई आपका भाजपा ही होना चाहिए, तब फिर आपके किसी भी प्रतिष्ठान पे, चाहे आपने अतिक्रमण कर रखा हो, अवैध कब्जा कर रखा हो, निगम का बुलडोजर नहीं चलेगा। मतलब आपका चाचा चाची, फूफा फाफी, ससुर भाई, भतीजा, मामा ताया, चाचा के ससुर के काका, मामा के काकी का ससुर, भतीजे के पापा का भाई, ताया या पापा के ससुर के लड़के का चाचा या उसका ससुर अगर कोई भाजपा नेता है तो फिर आप रसूख वाले हैं, फिर आपके दुकान का होर्डिंग हटेगा और ना ही कोई अतिक्रमण टूटेगा। और अगर गलती से अगर तोड़ भी दिया निगम ने तो अधिकारी शाम को आकर वापस उसको वहीं के वहीं लगा देंगे, क्योंकि जो आपके चाचा फूफा फाफी जो भाजपा नेता हैं वो निगम के अधिकारियों को धमकाएगा। शाम तक वो अधिकारी वापस केबिन, होर्डिंग वगैरह जो भी है वो लेकर आएंगे और वापस रख के चले जाएंगे। तो अभी तक क्या है कि भाजपा के कोई रिश्ते नाते वाले जहां जहां नहीं थे, जहां जहां रसूख नहीं था, वहां पर निगम ने तोड़ दिया। और जहां गरीब देखा, जहां गरीब का ठेला देखा, तो उसका केबिन हो, उसका ठेला हो, वो बड़ी आसानी से तोड़ दिया। क्योंकि आसान होता है ना एक आम आदमी का कुछ भी उखाड़ लेना, क्योंकि आम आदमी वो किसी का उखाड़ तो कुछ सकता नहीं, कुछ नहीं, इसलिए उसका जो मर्जी हो निगम उखाड़ के ले जाता है, चाहे वो होर्डिंग हो, चाहे वो सीढ़ियां हो, कुछ भी हो, ठेला हो, केबिन हो, उस केबिन से उसकी पूरी रोजी रोटी चलती हो, कि ठेले से उसकी रोजी रोटी चलती हो, वो उठा के के ले जाते हैं। वो गरीब, वो आम आदमी आंखों में आंसू लिए बस उसको देखता रहता है। उसके जहन में आने वाली मुसीबतों का पहाड़ होता है कि कैसे अब वो अपने परिवार का गुजारा करेगा। लेकिन खैर, निगम के जिम्मेदारों, आपको इन आम लोगों की फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। नहीं, शहर में जितने भी आम लोग हैं, गरीब लोग हैं, जिनका काका फूफा ससुर भाजपा का कोई नेता नहीं है ना, तो उसका केबिन, होर्डिंग, ठेला जो मिले उखाड़ लो, नेस्त तो नाबूद कर दो। क्योंकि बाकी आप और किसी का जो रसूख वाले हैं, जिनका काका फूफा ससुर अगर भाजपा का नेता है तो उसका कुछ कर नहीं सकोगे। अगर कर भी लिया तो शाम को आपको वापस उसको लाके रखना पड़ेगा, जैसे कि मेयर साहब के भतीजे का लाके रखा।
आप मंडी में घुसकर किसी का अतिक्रमण नहीं तोड़ सकते। देखा नहीं, कल एक Udaipur News के अंदर छोगालाल जी का इंटरव्यू आ रहा था। छोगालाल भोई जो कि पार्षद हैं, काफी अच्छे पार्षद माने जाते हैं, अतिक्रमण रोधी के समिति के अध्यक्ष भी हैं, वो किस तरीके से Udaipur News के रिपोर्टर पर भड़क गए। बात कितनी थी? बात इतनी थी कि रिपोर्टर ने यह पूछ लिया कि मंडी के अंदर आपकी भी तो दुकान है, उसका भी तो छज्जा बाहर निकला हुआ है, उस पर भी तो होर्डिंग लगा हुआ है, उसकी भी तो सीढ़ियां सीढ़ियां हैं। तो वो फटाक से भड़क गए कि नहीं भैया, वहां तो नहीं टूटेगा, ना तो छज्जा टूटेगा और नहीं सीढ़ियां टूटेंगी। तो छोगालाल जी, जैसी आपकी दुकान है वैसी दूसरों की भी दुकान है। अगर वहां कार्रवाई नहीं हो सकती तो फिर बाकी लोगों पर कार्रवाई क्यों? लेकिन खैर, आम आदमी पे तो कार्रवाई होगी, ये बिल्कुल सही है। आम आदमी हो, आम आदमी का ठेला हो, आम आदमी का आ, कोई भी केबिन हो, वहां पर कार्रवाई हो, होगी। अगर आप ये सोचते हो कि उदयापोल पर पारस ट्रैवल्स के आगे दस फीट आगे पारस ट्रैवल्स का बड़ा हुआ है, वहां पे सारा के सारा अतिक्रमण है, वहां हटेगा? है निगम के अधिकारियों की इतनी हिम्मत कि वहां कार्रवाई करने की? बोलो, है हिम्मत कार्रवाई करने की? बोलो बोलो, है हिम्मत कार्रवाई वहां पर करने की? मैं चैलेंज देता हूं वहां कार्रवाई करने के लिए, अगर है हिम्मत तो। आ, आ, अरे माफ करना, दरअसल मैं भूल गया था कि वो अपने पारस भाई साहब का है, वहां कैसे कार्रवाई हो सकती है। चलिए छोड़िए, भूल चूक लेनी देनी माफ, मैं अपना चैलेंज वापस लेता हूं, मुझे पता है वहां पर कार्रवाई नहीं हो सकती। आप तो आम लोगों को उजाड़ो, बेकार कहां अपने रसूखदारों के दुकान के बाहर कुछ उखाड़े और शाम को वापस ले जाके रखना पड़े। अपने ऐसा काम करना ही नहीं, अपने ऐसा कुछ उखाड़ना ही नहीं। अब देखो, नगर निगम के सत्तर पार्षद हैं, इनमें से कईयों के प्रतिष्ठान हैं, कईयों की दुकानें हैं, कईयों ने अतिक्रमण बड़े जी जान से और शान से कर रखा है। क्या इन सब के नगर निगम उखाड़ने जाएंगे होर्डिंग, सीढ़ियां? नहीं, वहां नहीं जाना। क्या कोई पार्षद ये कह सकता है इन सारे पार्षदों में से कि मेरा ये प्रतिष्ठान है, ये दुकान है जो पूरे नियम और कायदे कायदे से बनी हुई है, जहां पर न कहीं अतिक्रमण कर रखा है, ना होर्डिंग लगा रखा है और ना ही बाहर कोई मैंने कोई भी बोर्ड लगा रखा है? है हिम्मत? कह पाओगे? नहीं। अगर इनसे पूछने जाओगे तो ये भी आम आदमी का ठेला बताएंगे, ये देखो, वो देखो, वो गरीब का ठेला, वो गरीब की टपरी, यही लोग हैं असली अतिक्रमी, इनको उखाड़ो, इनको फेंको। अब देखो इन निगम के अधिकारियों की हिम्मत, भाई साहब अपने मेयर साहब के भतीजे का रस भंडार उखाड़ने चले थे। वाह भाई वाह, अरे अब तक तो उसको कोई हिला नहीं पाया और देखो ये उखाड़ने चले थे, रखवाना पड़ा ना शाम को वापस।
तो शहर को दरअसल साफ किया जा रहा है रसूख वालों का ध्यान रखते हुए। भाजपा के नेता के भतीजों का, काका का, जो भी भाजपा के नेता के रिश्तेदार हैं, उन सबका ध्यान रखते हुए बाकी आम लोगों का जो अतिक्रमण है उससे शहर को साफ किया जा रहा है। बाकी तो भाई साहब दिखाने के लिए तो ये जो कई लोगों के परिसर के अंदर पड़े हुए होर्डिंग उखाड़ के ले गए दिखाने के लिए कि देखो हम बड़े बड़े मॉल पे भी कार्रवाई करते हैं। जब ये चेटक से और हाथीपोल के बीच में कार्रवाई कर रहे थे तो अरवाना मॉल जिसका खुद का अपना परिसर है, उसके परिसर के अंदर साइन बोर्ड लगा रखे थे, उसको भी इन्होंने उखाड़ लिए। अरवाना मॉल के कर्मचारी चिल्लाते रह गए कि भैया ये हमारा परिसर है, लेकिन साहब न तो छोगालाल साहब माने और न ही जो अधिकारी हैं वो सिराज साहब वो माने,
आपकी म्यूनिसिपैलिटी की सड़क के अंदर हो तो आप तोड़ सकते हो।
अरे पर उसको शांति से ठीक करो।
नहीं शांति रिक्वेस्ट कर रहे हैं, नहीं सुन रहे यार।
अरे मैं तो बताई
मैं साला प्रताप नगर से भाग गया अर्जेंट यार। वो भाई साहब शोभा जी मैं बात कर दूँ आप मुझे मालूम नहीं।
नहीं नहीं मैं वहाँ मैं थोड़ी खड़ा रख के तोड़वाएगा।
देखिए ऐसा कैसे कर रहे हैं आप?
अरे
सरकार काम करे, लीगल काम करे, इस तरह से क्या बदतमीजी कर रही है पब्लिक को साथ? जो इलीगल है वो कर नहीं रहे, जो सपोर्ट कर रही गवर्नमेंट उसको तो कर रहे हैं, उनको तो जहाँ उनका जो मिलने वाले वहाँ सपोर्ट कर रहे हैं।
नहीं किस, अरे एक बात बताऊं यार, देखो एक तो ये बता दो कि वो जिसने कहा तोड़ा पहले तो बता दो।
ये रेलिंग तोड़ दी पूरी मेरी आगे, रेलिंग पूरी काट ली, रेलिंग मेरी, हाँ हाँ रेलिंग मेरी है, बाहर की रेलिंग काट ली पूरी।
अरे रेलिंग है
मेरे सब वो मेरे होर्डिंग सड़क नहीं, सड़क का मेरी बाउंड्री, ये मेरी मेरी दुकान है सब, ये सब मेरी दुकान, दुकान दुकान की बाउंड्री मेरी, तो दुकान की बाउंड्री में लेवल में वो साठ फीट पचास फीट छोड़ रखी सड़क मैंने परमिशन के टाइम पे पचास फीट सड़क छोड़ रखी मैंने अपनी।
तो रेलिंग सड़क पे होगी यार, होगी तो छोड़ने के बाद में कोई कुछ कर थोड़ी सकता है क्या यार?
नहीं छोड़ ली, अभी तोड़ दी देखो ना,
अरे भाई आपने परमिशन ली थी, आगे आगे की जमीन छोड़ी होगी तो छोड़ी तो सरकार की होगी वो तो।
छोड़ी है सरकार की नहीं, मेरे अंदर।
अरे मुझे पता नहीं, फिर फिर भी अगर आपने कोई परमिशन, ये सिराज जी इनसे पूछो, अगर कोई बिल्डिंग बनती है तो जो जमीन छोड़ते हैं वो सरकारी होती कि नहीं होती है?
क्या वो नहीं, मेरे सेट बैक मेरे अपने नहीं कानून सेट बैक छोड़ी, सेट बैक
देखो मैं इतना कानून नहीं जानता हूँ, जो बड़ी बात नहीं है यार, एक एक डेढ़ एक इतना सा पाइप
चलो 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 पाइप की बात नहीं छोड़।
जो कि ये कहते हैं कि नहीं साहब छज्जा तो रहेगा, सीढ़ियां तो रहेंगी, लेकिन इस लाइन के अंदर जितनी भी दुकानें थी उन सब की सीढ़ियां हटा दी, उन सब की सीढ़ियां निकाल दी।
और हम उस छज्जे में ही हमारा काम धंधा नहीं करेंगे। दुकान है और फिर नाजायज ठेला लगा के थोड़ी धंधा कर रहे हैं क्या? और कोई भी दुकान वाला है, मान लो ये मंडी का है, बापू बाजार का है, अपनी दुकान के आगे यार दो तीन फीट की चबूतरी तो बढ़ाएगा ना यार, जो सीढ़ी में चढ़ेगा कैसे वो? ऐसा है कि पहली बात तो कि जो भी दुकानदार है वो दुकानदार अगर उसकी दुकान के सामने दो ढाई फीट की चबूतरी मतलब सीढ़ी सीढ़ी बनाएगा तो सीढ़ी तो बनाना चाहिए क्या यार? तुम सीढ़ी, हम सीढ़ी थोड़ी तोड़ रहे क्या?
कल इसी बात पे भड़क रहे थे ना छोगालाल पार्षद के दुकान के अंदर सीढ़ियों पे कैसे चढ़ा जाएगा, तो आकर आप देखना कि यहां पर आपके खड़े रहते हुए इन्हीं सारी सीढ़ियों को हटाया गया था।
हाथीपोल से चेटक वाली लाइन की बात कर रहा हूं, क्योंकि यहां पर भाजपा का कोई रसूख नहीं था। अरवाना मॉल के मालिक के भी कोई भाजपा का शायद कोई रसूख नहीं था, इसलिए उसके तो परिसर के अंदर से उखाड़ के ले गए। तो खैर, अगर अपना हो तो सब दिखता है, लेकिन अगर आम आदमी का हो, दूसरे का हो तो कुछ नहीं दिखता है। अपनी अगर दुकान हो तो सारे नियम कायदे सब याद आते हैं, चाहे वो नियम कायदे अपने जेब में से निकाल के कभी भी कुछ भी परोस दो। तो बहरहाल मेरा शहरवासियों से आग्रह है कि निगम की कार निगम कार्रवाई कर रहा है बिना भेदभाव के, सिर्फ आम पब्लिक पर आप उसको करने दें। अगर आपका कोई चाचा, फूफा, ससुर, काका, ताया भाजपा का नेता नहीं है तो फिर आपको कोई हक नहीं है कि आप निगम की कार्रवाई का कोई विरोध करें। मैं चाहूंगा कि मेरी इस बेकार की जो ऊपर की मैंने बातें कही उन पर भाजपा के नेता और खास करके पार्षद अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें, चाहे जो भी दें, लेकिन जरूर दें। वैसे हम भी देखते हैं कि शहर में कहां कहां अतिक्रमण हो रहे हैं, लेकिन दिक्कत है हमारे साथ में। हम जाएंगे तो रसूख वालों के अतिक्रमण दिखेंगे और वहां पर निगम का बुलडोजर चलेगा नहीं। बोलो चलेगा क्या? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।